आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। प्रदेश में नगरीय निकाय चुनाव के पहले दौर की मतगणना जारी है। शहर सरकार के गठन के लिए रुझानों में भारतीय जनता पार्टी के महापौर पद के उम्मीदवारों ने सतना, खंडवा, बुरहानपुर में जीत हासिल कर ली है। सतना में भाजपा के योगेश ताम्रकर ने चौबीस हजार नौ सौ सोलह मतों से कांग्रेस के सिद्धार्थ कुशवाहा को पराजित किया। उधर खंडवा में भाजपा की अमृता यादव ने कांग्रेस प्रत्याशी आशा मिश्रा को उन्नीस हजार से अधिक मतों से पराजित किया। बुरहानपुर में कांटे की टक्कर में कांग्रेस प्रत्याशी शहनाज अंसारी को 500 से कम वोटों से हार का सामना करना पड़ा। यहाँ भाजपा उम्मीदवार माधुरी पटेल ने जीत हासिल की। इंदौर, भोपाल, सागर और उज्जैन में भाजपा महापौर प्रत्याशी बढ़त बनाए हुए हैं। इसके अलावा कांग्रेस तीन नगर निगमों ग्वालियर, जबलपुर और छिंदवाड़ा में तो वहीं आम आदमी पार्टी सिंगरौली में बढ़त बनाए हुए है। अशोकनगर से हमारे संवाददाता ने बताया कि नगरपालिका के 22 वार्डों में 12 पर भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की है। पांच पांच वार्डों में कांग्रेस निर्दलीय विजयी हुए हैं। रतलाम की दो नगर परिषद आलोट में भाजपा ने अधिकांश सीटों पर जीत दर्ज की है। वहीं ताल नगर परिषद में छह सीटों पर निर्दलीय, पांच सीटों पर कांग्रेस और चार पर भाजपा ने जीत हासिल की है। पन्ना में 28 सीटों की परिषद में से 26 में चुनाव हुआ, जिसमें 17 पर भाजपा ने कब्जा जमाया है। वहीं छह पर कांग्रेस और तीन वार्डों में निर्दलीय प्रत्याशी विजयी हुए हैं। छतरपुर नगर पालिका चुनाव में भाजपा को स्पष्ट बहुमत प्राप्त किया। आगरमालवा जिले की बड़ौद नगर परिषद की आज हुई मतगणना के घोषित किए गए परिणामों में भाजपा ने आठ, कांग्रेस ने छह और एक वार्ड में निर्दलीय प्रत्याशी विजेता रहे। श्योपुर नगर पालिका में भाजपा के आठ, कांग्रेस के आठ और छह निर्दलियों ने जीत हासिल की। वहीं सीहोर में बीजेपी के 22 प्रत्याशियों ने जीत हासिल की। नरसिंहपुर जिले के आठ नगरीय निकायों में भाजपा ने बहुमत हासिल किया है। राजधानी भोपाल में 23 और 24 जुलाई को यूथ महापंचायत का आयोजन किया जाएगा। इसमें शामिल होने वाले प्रतिभागियों के लिए विभिन्न जिलों में स्क्रीनिंग का आयोजन किया जा रहा है। आगर मालवा से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले में बनाए तीन स्क्रीनिंग सेंटरों नलखेड़ा, सुसनेर और आगर मालवा में कल युवाओं का प्रारंभिक चयन किया गया। इसके लिए लगभग 250 युवाओं ने अपना ऑनलाइन पंजीयन कराया था। चयनित युवा 18 जुलाई को जिला स्तरीय युवा पंचायत में शामिल होंगे। इनमें से ही योग्य एवं प्रतिभाशाली प्रतिभागियों का चयन राज्य स्तरीय युवा महापंचायत के लिए होगा।
प्रदेश के ज्यादातर शहरों में बारिश का सिलसिला जारी है। पिछले 24 घंटों में बारिश से नर्मदा, ताप्ती, शिप्रा समेत छोटी नदियों का जलस्तर बढ़ गया है। अब तक प्रदेश में तेरह दशमलव दो पाँच इंच बारिश हो चुकी है। ये सामान्य से दो इंच यानी अठारह फीसदी ज्यादा है। नर्मदापुरम से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले और आसपास के इलाकों में भारी बारिश के बाद तवा डैम के 11 गेट खोलने पड़े। तवा डैम से पानी छोड़े जाने पर नर्मदापुरम, धार, अलीराजपुर, हरदा, देवास, सीहोर, रायसेन और खंडवा जिले में नर्मदा किनारे रह रहे लोगों को अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने भोपाल समेत 19 जिलों में हल्की से तेज बारिश और कहीं कहीं भारी बारिश की संभावना जताई है। इंदौर और उज्जैन में भी रिमझिम हो सकती है। मौसम विभाग ने आज भोपाल, राजगढ़, विदिशा, धार, बुरहानपुर, खंडवा, देवास, गुना, ग्वालियर, श्योपुर, छिंदवाड़ा, जबलपुर, बालाघाट, नरसिंहपुर, सिवनी, मंडला, सागर, दमोह और नर्मदापुरम में येलो अलर्ट जारी किया है। भारत की पीवी सिंधु ने सिंगापुर ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के महिला सिंगल्स का खिताब जीत लिया है। उन्होंने चीन की वांग झी यी को इक्कीस नौ, ग्यारह इक्कीस और इक्कीस पंद्रह से पराजित किया। इससे पहले सिंधु ने कोरिया ओपन और स्विस ओपन का खिताब जीता था। पीवी सिंधु ने इस वर्ष तीसरी बार खिताब जीता है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। जबलपुर जिले में कोरोना वायरस से संक्रमित 20 नए मरीज सामने आए हैं, जिसके बाद जिले में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर 105 हो गई है। प्रदेश के अन्य जिलों के साथ साथ मंडला जिले में भी दस्तक अभियान चलाया जाएगा। इसका आयोजन 18 जुलाई से 31 अगस्त तक किया जाएगा। और शिवपुरी जिले के ग्राम पंचायत सतनवाड़ा में 18 जुलाई को ग्राम न्यायालय का आयोजन किया जाएगा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए अनुमति। नमस्कार।